Hello everyone, this is Rupesh Mishra and I welcome you all to your channel that is MathVath. देखिए, हम लोग अपने बीएससी के सिक्स सेमेस्टर में पहुंच चुके हैं। इसका सिलेबस डिस्कशन मैंने लास्ट वीडियो में किया था, आप उसे जा कर के लास्ट वीडियो में देख सकते हैं, जो कि आई थिंक परसों ही अपलोड हुई है। उसका लिंक मैं इसके डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा, उसे ज़रूर देखें कि क्या चीज़ें पढ़नी है, कितनी पढ़नी है, कितना सिलेबस है और कैसे कैसे इम्पोर्टेंस है उसकी, ठीक चीज़ों को कैसे कुछ चीज़ें मैंने रिलेट की हैं वहाँ पर, तो आपको समझ में आया कि हाँ इसका यूज़ अगर इसे पढ़ना है तो आप पीछे की क्या चीज़ें दिमाग में रखनी है, तो वो दिमाग में रखनी होगी, या मैं तो बताता ही रहूँगा फ़िलहाल। तो हमने सबसे पहले आपका सेकंड पेपर स्टार्ट किया है। दो पेपर होने हैं इसमें। पहले पेपर में आपका कॉम्प्लेक्स एनालिसिस और मीट्रिक स्पेस होगा, पहला पेपर होगा वो, और सेकंड पेपर में आपका numerical analysis और ऑपरेशन रिसर्च होगा। तीसरा तीसरा पेपर पेपर नहीं आपका प्रैक्टिकल है, तो वो अलग चीज़ है। तो दो पेपर होंगे, जैसे फिफ्थ सेमेस्टर में तीन पेपर हुए थे, प्रैक्टिकल नहीं था, जैसे सिक्स सेमेस्टर में दो पेपर है, एक प्रैक्टिकल है। तो सबसे पहला जो चैप्टर numerical analysis मैंने स्टार्ट करने को बोला था, इसका पहला जो चैप्टर है वो फाइनाइट डिफरेंसेस का है। फाइनाइट डिफरेंसेस क्या होते हैं समझते हैं, क्या यूज़ है, चैप्टर का नाम तो ये है। तो कुछ चीज़ें यहाँ पे हमको सीखनी है। पहले पहले तो ये समझ लेते हैं इनका यूज़ क्या है, ठीक है। बात ये होती है, जैसे मान लेते हैं एक फंक्शन है हमारे पास, बहुत स्टार्टिंग से एकदम बिल्कुल प्रिलिमिनरी चीज़ें बताता हूँ। एक फंक्शन है, ठीक है, फंक्शन कुछ समथिंग एक्स में दिया हुआ है, है ना। एक एग्जांपल अगर ले ले, मान लेते हैं हम, फंक्शन इज इक्वल टू, चलिए क्वाड्रेटिक फंक्शन ले लेते हैं, a x square plus b x plus c, ठीक है। अब इसमें जो अपने इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स हैं, इंडिपेंडेंट वेरिएबल कौन से हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि हम लोग एफ एक्स को एक तरीके से वाई भी लिख सकते हैं, y is equal to a x square plus b x plus c. Mainly हम इस बुक में क्या करने वाले हैं, किस चीज़ से डील करने वाले हैं, वो मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे जो x होता है बच्चों, x होता है हमारा डिपेंडेंट वेरिएबल, बहुत पहले मैंने बताया होगा, डिपेंडेंट होता है, और y जो होता है वो इन उल्टा बोल दिया मैंने, <laughs> x जो होता है वो इंडिपेंडेंट होता है। क्यों, ये रीज़न भी मैं बताता, इंडिपेंडेंट होता है, ठीक है, और y जो होता है वो डिपेंडेंट होता है, <clears throat> ठीक है। अच्छा, अब समझते हैं क्यों ऐसा, इनकी इनका स्पेशल नाम क्यों, क्यों y इंडिपेंडेंट नहीं हो सकता, बिल्कुल नहीं हो सकता। अच्छा, लेकिन ऐसे जब हम लोग इक्वेशन लिखते हैं एक दूसरे पे डिपेंड तो करते हैं, लेकिन हम लोग x को स्पेशली इंडिपेंडेंट क्यों बोलते हैं, तो बड़ी सिंपल सी बात है। जब हम लोग की मैथमेटिक्स की शुरुआत रही होगी तो सबसे पहले, या हम लोग की ज़िंदगी की शुरुआत रही होगी तो सबसे पहले हम लोगों ने रोड पर चलना सीखा होगा, दैट मीन्स एक्स एक्सिस पे चलना सीखा होगा। फिर उसके बाद हम लोगों ने हवा में उड़ना सीखा, पहले तो नहीं सीख गए कि पहले हवा में उड़े फिर उसके बाद ज़मीन का सहारा लिया, नहीं, ज़मीन का सहारा लिया तो हवा में उड़ पाए, ठीक है। सीढ़ी तब लगा पाए जब हमारे पास ज़मीन थी। तो सबसे पहले x है तब y है। आ रही बात समझ में? इसका मतलब ये है x पर y को डिपेंड करना पड़ेगा। अगर x ना हो, ज़मीन ना हो, तो आप आसमान में कैसे जाओगे, है ना। हमेशा ज़मीन, हमेशा आप आसमान में भी नहीं रह सकते, ज़मीन पे तो आना, आना ही पड़ेगा। तो डिपेंडेंट वेरिएबल y हो गया, और किस पर डिपेंड कर रहा है वो x axis पर, यानी x पर डिपेंड कर रहा है। तो डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट याद रहेगा आपको इस तरीके से, ठीक है। ये बहुत ही छोटी सी चीज़ है। अब देखिए डिफरेंस, finite difference का मतलब क्या है, इस चैप्टर में क्या समझ में आ रहा है। देखिए अगर हम इंडिपेंडेंट वेरिएबल की बात करें, यानी x में, अगर हम x में चेंज करें, अगर मान लेते हैं if we change the value of x, value अजीब लग रहा है एक second, value of x, x को चेंज करें तो y changes as well, है ना। x में चेंज करोगे कि इंडिपेंडेंट है, वो अपने मन से चेंज होगा, मतलब आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो, तो y changes, y change होगा। और ये जो चेंजेस, ये जो चेंजेस आएंगे इसके, उन्हीं का हमें मेजरमेंट करना है इस चैप्टर में। x की वैल्यू को चेंज करते जाना है, y में कैसा चेंज आएगा वो बताना है अपने को। ये बात समझ में आ रही है? अब ये चेंज कैसा है, चेंज कई तरीके से हो सकते हैं, एक इक्वल में चेंज आए और एक अनइक्वल, मतलब दो तरीके से इंटरवल ले लिया हमने, एक इक्वल इंटरवल में तोड़ करके उसका चेंजमेंट देख रहे हैं और एक अनइक्वल में, ठीक है। जैसे कैसा चेंज, देखिए अगर हम एक्स की जंप करें, एक्स जंप करें, एक्स जंप मतलब जैसे मान लेते हैं एक्स की वैल्यू पहले हमने चेक की वन पर और फिर टू पर ना चेक करके सीधे थ्री पे चेक की, फिर एक्स की वैल्यू हमने फाइव नहीं सेवन पे चेक की। अभी कि जंप कैसा आ रहा है, वन के बाद थ्री पे गया, फिर भाई चेंज एक्स वन है तो एफ एक्स एफ वन कुछ आएगा, एक्स थ्री है तो एफ थ्री कुछ आएगा, एक्स सेवन है तो एफ सेवन कुछ आएगा इसमें। या फिर एक एग्जांपल हमने ये ले लिया, एक्स जंप कर रहे हैं, मान लेते लेट से ये ए एग्जांपल है, ठीक है। एक बी एग्जांपल ले रहा हूँ मैं, उसमें अलग तरीके से जंप ले रहा हूँ। कैसा जंप, ध्यान से देखिएगा। जैसे मान लीजिए हमने एक्स बराबर वन ले लिया तो इस पर एफ वन की कोई वैल्यू रही होगी, फिर हमने x is equal to three ले लिया, फिर इस पर एफ थ्री की कुछ वैल्यू रही होगी, फिर हमने वन टू थ्री और ये x is equal to five ले लिया और इस पर हमारी एफ फाइव की कुछ वैल्यू रही होगी। अगर आप सही से देखें तो ये फाइनाइट जंप तो है, मतलब यहाँ से यहाँ तक में प्लस टू ऐड हो रहा है और वहाँ से वहाँ में प्लस फोर ऐड हो रहा है, तो ये तो अनइक्वल हो गया, अनइक्वल जंप हो गया। दो तरीके के जंप लेता है एक्स, अनइक्वल, और यहाँ पे अगर आप देखें तो प्लस टू यहाँ जा रहा है और यहाँ भी बच्चों प्लस टू ही जा रहा है। इसे इक्वल जंप कहते हैं, ठीक, आप ऐसे ऐसे भी कह सकते हो अनइक्वल इंटरवल और इसे इक्वल इंटरवल। तो जिस तरीके से एक्स चेंज हो रहा होगा, अनइक्वल चाहे इक्वल, उस हिसाब से हम लोग जो फंक्शन का चेंजमेंट निकालते हैं बच्चों, फंक्शन में कितना डिफरेंस आ रहा है उसी को ही हम लोग finite difference कहते हैं। और इस पूरे चैप्टर में इसको निकालने की हमें अलग अलग टेक्निक्स दे रखी हैं, जैसे कि आप थंबनेल में देख पा रहे होगे, फॉरवर्ड, बैकवर्ड और सेंट्रल, है ना। ये बात समझ में आ रही है? इतनी बात क्लियर है कि कैसा हमें क्या इस चैप्टर में पढ़ना क्या है, इस बुक में क्या पढ़ना है। ओवरऑल इस बुक में यही ही करना है, फाइनाइटिज्म की बात होगी, ठीक है, ठीक है ना। अच्छा, अब देखिए कुछ छोटी छोटी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे, उसके बारे में बता दूं जिससे कि हम लोग आगे बढ़ पाएँ। इसके बाद जो अपना पॉइंट है वो वो है partition, partition of set, partition of sets. क्या है भाई पार्टीशन ऑफ सेट? देखिए पहले से ही मैं बता दे रहा हूँ, स्टार्ट भी बहुत स्टार्टिंग से कर दिया मैंने, बहुत जल्दी स्टार्ट कर दिया, आपके एग्जामिनेशन ख़त्म होते ही स्टार्ट हो गया है कि अच्छे से पढ़िएगा, क्योंकि अगर पूरा mcq है तो मजाक में मत लीजिएगा। 40 एमसीक्यूज़ और जो तीन क्वेश्चंस आया करते थे उसमें एमसीक्यूज़ का लेवल थोड़ा सा कम होता था, लेकिन अब जो आएंगे सारे के सारे एमसीक्यूज़ हैं, यानी ये लोग तो, टोटली आपको कंपटीशन लेवल का बनाना चाहते हैं। That means कि they will take each and every lines, they can make each and every line as MCQ, ठीक है, और थोड़ा सा लेवल ऊपर जा करके। तो कोशिश मेरी पूरी रहेगी कि आपको वहाँ तक पहुँचाया जाए, बल्कि एक्स्ट्रा देने की भी कोशिश रखूँगा मैं इस बारी से। That's you know थोड़ा सा लेवल रहेगा आपका, जैम वाला भी कुछ क्वेश्चन इसमें ऐड किए जाएंगे जो आते हैं। हालांकि इसमें देखिए पार्टीशन ऑफ सेट्स क्या होता है, नाम में ही आंसर है। देखिए सेट आप जानते हैं दो तीन तरीके के होते हैं। पहला ओपन सेट, मान लेते हैं ओपन सेट में क्या होता है, ए से बी तक का गया, ठीक है, ये ओपन हो गया पूरी तरीके से, इसे ओपन इंटरवल बोल लो, ओपन इंटरवल बोलते हैं, या फिर ओपन सेट बोल लीजिए। सेट क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि रियल नंबर का ये एक सबसेट होता है, इसलिए सेट भी बोल दिया। ओपन है, बाकी आप क्लोज भी जानते हो, क्लोज्ड सेट है, ये अपना क्लोज्ड इंटरवल भी है और सेट भी। सेमी ओपन सेमी क्लोज्ड, एक तरफ ओपन एक तरफ क्लोज, इसको आप सेमी ओपन भी बोल सकते हो और सेमी क्लोज्ड भी बोल सकते हो, आधा खुला आधा और बंद, अंतराल हिंदी में बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें जो पार्टीशन की बात कही है, अब मैं आपको कहूँ कि मान लेते हैं इस क्लोज इंटरवल की अगर बात करें थोड़ी देर के लिए ए से बी, तो हमने क्या किया, हमने इसको लिमिटाइज कर दिया, ठीक है। अगर हम थोड़ी देर के लिए इसको ब्रेक कर रहे हैं, कैसे देखिएगा, अगर हमने थोड़ा लाइक इसको देखिए पी पी से एक सेट बनाया हमने, पी फॉर पार्टीशन, और स्टार्ट किया ए से, और ए जो था वो सबसे पहली जो स्टार्टिंग है उसको हमने मान लिया एक्स नॉट है। फिर उसके बाद ए के बाद गया एक्स नॉट के बाद गया एक्स वन, फिर एक्स टू, ठीक, ऐसे करते करते कहाँ तक पहुँचा ये, बीच में मान लेते हैं हम लगभग एन माइनस वन टुकड़े कर लिए, ठीक, x of n minus one, एक सेकेंड इसको, ठीक, और उसके बाद जो लास्ट वाला जो हमारा ब्रेक है जिसको हमने तोड़ा है उसे हम इक्वल टू बी मान लेते हैं, मतलब वही बी है एक तरीके से। और यहाँ पे ये जो पार्ट आपने तोड़े, जैसे मान लेते हैं ए से बी जाना था, या एग्जांपल अगर हम ऐसे लें, हमने कहा कि भाई चलो एक एग्जांपल ले लो, वन से फाइव में, या वन से फाइव तो ज़्यादा आगे ले लिया, थोड़ा सा और छोटा ले लेते हैं, थ्री ले लेते हैं इंटरवल। और उसमें जो हम ब्रेक कर रहे हैं कुछ इस तरीके से ब्रेक कर रहे हैं, पार्टीशन हमने लिखा कि स्टार्ट तो वन से किया, लेकिन उसके बाद जो हम ब्रेक कर रहे हैं पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव का इंटरवल मतलब ऐड करते चले जाते हैं। वन पॉइंट फाइव पहुँच गया, फिर वन पॉइंट फाइव से टू पॉइंट ज़ीरो पहुँच गया, टू पॉइंट ज़ीरो से टू पॉइंट फाइव पहुँच गया, फिर थ्री पॉइंट ज़ीरो यानी थ्री पहुँच गया। तो हमने यहाँ पे क्या किया, डिफरेंस जो लिए वो ज़ीरो पॉइंट फाइव के लिए, ठीक है। तो ये जो हमने पार्ट किया इसे पार्टीशन बोलते हैं। पार्टीशन अपने हिसाब से फाइनाइट और इनफाइनाइट भी बनाए जा सकते हैं। जैसे अगर आपको ये पता है ये दोनों फाइनाइट हैं तो उनके बीच के पार्ट्स भी फाइनाइट बनेंगे, है ना। पार्टीशन जो आएंगे, पार्टीशन का मतलब यही होता है। तो यानी अगर हम लिखना चाहें तो इसको कैसे लिख पाएंगे, देखिए अगर इसी को हम लिखते, हम्म, जैसे मान लीजिए इसको लिखने का तरीका ये अंदाज़ हो सकता था, आप ऐसे समझ लीजिए कि हम इसे ऐसे लिख सकते थे कि भाई वन से थ्री है तो this will be equal to, पहले हमने क्या किया, हमने किया वन से वन पॉइंट फाइव, फिर लगाया यूनियन, फिर आप चाहे तो वन पॉइंट फाइव एक बार ही ले चुके हैं तो वन पॉइंट फाइव से टू तक चले जाइए, उस पर उस पर क्लोज लगा दीजिए, फिर यूनियन लीजिए, फिर टू पे ओपन और टू पॉइंट फाइव पे क्लोज, फिर यूनियन लगाया और फिर टू पॉइंट फाइव पे ओपन और थ्री पे क्लोज। तो ये इसके इक्वल हो गया। तो ये सारे के सारे इसके पार्टीशंस कहे जाएंगे, पार्ट्स कहे जाएंगे, ठीक है। कौन कौन से कितने पार्ट में थोड़ा, एक दो तीन चार, ये सब पार्टीशंस हैं। जैसे यहाँ पे बनाते तो क्या बनाते, पहला इंटरवल बनाते ए से एक्स वन, एक्स वन से एक्स टू, एक्स टू से एक्स थ्री, ऐसे करते करते एक्स एन माइनस वन से एक्स एन तक इतने पार्टीशंस बन जाते हैं, ठीक है। उसके बीच में जितने भी पार्ट आप करेंगे उसमें एक जुड़ जाएगा, उतने ही हमारे पार्टीशंस बन जाएंगे। तो पार्टीशन का मतलब समझ में आ गया कि आप छोटे छोटे इंटरवल्स में से कट करके अलग अलग कर लेते हो, ठीक है। तो पार्टीशन में तोड़ने का फ़ायदा क्या है, ठीक है, पार्टीशन में तोड़ने का ये फ़ायदा है कि अगर आपको मान लीजिए किसी फंक्शन की कॉन्टीन्यूटी पता करनी हो कि वो फंक्शन कहीं टूट रहा है या नहीं टूट रहा, हालांकि वहाँ पे भी यही काम होता था। जैसे जैसे मान लीजिए कोई भी अगर फंक्शन है, कोई ग्राफ है, एक्स और वाई एक्सिस में मैंने बनाया हुआ है, लाइक ऐसा कुछ, जैसे मान लेते ये गया, फिर हल्का से यहाँ से ब्रेक हो गया, फिर यहाँ पे आ गया। तो अगर आप देख पाएंगे तो आपको ये जो छोटा सा इंटरवल कट दिख रहा है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, लेट, लेट से ये ए से बी है, लेकिन जब हमने इसको ब्रेक किया, ए से एक्स वन यहाँ पे लिखा, ठीक, फिर ये एक्स टू से आपका x three is equal to है, मान लेते ये एक्स नॉट हो गया। तो हम ऐसे लिख सकते हैं कि अगर ए से बी की बात की जाए तो हम लिखेंगे, इसको ब्रेक करेंगे पहले, ब्रेक क्या करेंगे, लेट से ए से लेकर के पहले हम एक्स वन तक गए, फिर यूनियन लगाया, एक्स वन, एक्स वन एक बार ही लिख चुके हैं तो इस पर ओपन में लगा देंगे, एक्स वन से एक्स टू तक, और फिर एक्स टू को अगर हम अलग से ले लें, एक्स टू से एक्स थ्री या फिर ए बी लिख लें, एक ही बात है। तो हम कह सकते हैं कि इसमें ये पूरी तरीके से कॉन्टीन्यूस नहीं है, यहाँ पे डिसकॉन्टिन्यूस है। आपसे अलग-अलग भी पूछ सकता है कि कहाँ कहाँ पर ये फंक्शन कॉन्टीन्यूस, तो आप कहोगे कॉन्टीन्यूस में यहाँ पे है कॉन्टीन्यूस और यूनियन लगा करके इसको लिख दोगे, ये यहाँ, यहाँ पे भी है कॉन्टीन्यूस। ओवरऑल में पूछेगा तो डिसकॉन्टिन्यूस, ऐसा क्वेश्चन तो मैंने कराया होगा। तो पार्टीशन का ये महत्व है। आ रही बात समझ में? ठीक है। अब इसके बाद देखिए जो एक छोटा सा पॉइंट है जिसे बोलते हैं हम लोग grid points. Grid points, grid points क्या है? अगर आपसे कहा जाए कि ये जो आपने पार्टीशन निकाले हैं, पार्टीशन जितने भी हैं उनके बीच की जो डिस्टेंस होगी, जैसे हमने कहा कि एक्स वन में से एक्स नॉट को आपने घटाया या एक्स टू में से एक्स वन को घटाया, ठीक है, ऐसे करते करते जितने भी डिफरेंसेस बनते हैं, लाइक एक लास्ट वाला डिफरेंस एक्स एन और एक्स एन माइनस वन जितने बन सकते हैं, ये सारे के सारे क्या हैं, ग्रिड पॉइंट्स हैं। छोटी छोटी बातें इसलिए पता होनी चाहिए कि mcq में कुछ भी पूछ सकता है, तो अभी कुछ नहीं छोड़ना है। लॉन्ग आंसर टाइप हो चाहे शॉर्ट आंसर टाइप हो, कुछ भी हो। आपको फ़ायदा इस समय न्यू वीडियोज़ से इसलिए है, पुरानी वीडियोज़ या जो एक साल दो साल पुरानी वीडियोज़ से फ़ायदा थोड़ा कम इसलिए है क्योंकि उसमें सब्जेक्टिव नॉलेज दी जाती थी और एग्ज़ाम में वही पूछा भी जाता था। दस से बारह क्वेश्चन होते थे, हम लोगों ने भी जब दिए थे तो उस समय mcq एक भी mcq नहीं आते थे। अब जब पूरे mcq ही हो गए तो आपको वहाँ से फ़ायदा क्या मिलेगा? तो होता ही था उसमें ज़्यादा छोटे छोटे पॉइंट्स पे बात भी नहीं की जा सक, की जाती थी पुराने वीडियोज़ में, है ना, तो mcq फिर कवर ही नहीं हो पाते थे पूरे। तो न्यू वीडियोज़ जो आपको मिलती हैं, जो चैनल्स पे प्रोवाइडेड हैं, उसमें आपको एक mcq अप्रोच दी जाती है, है ना। तो इसे ध्यान रखिए, चीज़ें बहुत आ, सोच समझ के बताई जाती हैं, ठीक। नेक्स्ट देखिए, एक छोटी सी बात और यहाँ पे देख लेते हैं, स्टेप साइज़ क्या होता है। चलिए आगे देखते हैं। स्टेप साइज़ बहुत सिंपल सी बात है, छोटी छोटी चीज़ें हैं। स्टेप की साइज़ कितनी होगी, देखो बहुत ही सिंपल सा। अगर हमारा इंटरवल ए से बी तक जा रहा है लेट से, ठीक, तो अगर हम इन दोनों का डिफरेंस ले लें, और इन दोनों का डिफरेंस ले लिया आपने और किसी भी डिफरेंस से आपने माइनस कर दिया। किसी भी डिफरेंस मतलब बताते देखिए, जैसे मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए अगर हमारा एच क्या है, एक पार्टीशन है जो किसी स्पेशल एक्स की वैल्यू से उसकी जस्ट पीछे ही वाली वैल्यू को घटाने पे आता है, तो यही एच अगर डिवाइड किया जाए तो इसे ही हम क्या बोलते हैं, स्टेप साइज़ कहते हैं, ठीक है। और ये किसके इक्वल आता है, एन के इक्वल। आप ये कह सकते हो कि अगर हम इसे एच निकालें, मतलब स्टेप साइज़ एच निकालना हो तो b minus a upon n भी हो सकता है, इसे ऐसे भी हम कह सकते हैं, ठीक है। <clears throat> एच हमारा क्या हो गया, स्टेप साइज़ हो गया, याद रखिएगा। mcq में आ सकता है, इसलिए छोटी छोटी चीज़ें बताई जा रही हैं आपको। अब देखिए जो चैप्टर का नाम है जिसे हम कह रहे हैं फाइनाइट डिफरेंसेस, वो क्या है एग्जैक्टली। देखिए अगर हम मान लेते हैं कोई एक इंटरवल है हमारे पास ए से लेके बी तक, तो हम उसे थोड़ा सा लिखते हैं आपको थोड़ा अलग तरीके से। जैसे मान लेते हैं ए से स्टार्ट हुआ है वो, फिर इसके बाद एक्स नॉट आया, फिर एक्स वन मान लेते हैं, एक्स टू मान लेते हैं। आप कैसे भी ब्रेक एक्स, वैसे एक्स नॉट एक्स वन से लिखना चाहिए, ठीक है। और आपका ये आ गया एक्स एन माइनस वन और <clears throat> उसके बाद आ गया बी, ठीक। एक्स नॉट एक्स वन कुछ भी कर सकते हैं, वैसे एक्स वन से स्टार्ट करते हैं इसको, इसको एक्स नॉट के इक्वल मान लिया, मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए, ठीक है। तो जिस तरीके से दिया होगा या तो ठीक है, हम लोग इसको एक्स नॉट के इक्वल ही मान लेते हैं। जैसे मान लेते हैं ये एक्स नॉट है हमारा, ठीक है, और ये हमारा एक्स एन है, this is what x n. तो हम ऐसे ही मानेंगे, हमेशा से ध्यान रखिएगा, कुछ अलग नहीं मानेंगे। पहला वाला एक्स नॉट है, मतलब ए ही हमारा एक्स नॉट है, और एक्स एन जो एन वाई है वही हमारा बी है, और उसके बीच में हमारे ये partition x one x two से लेकर एक्स एन माइनस वन तक है। तो अब हमने क्या किया, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं एक मिडिल पॉइंट ले लेते हैं, कोई भी एक एक्स आई ले लेते हैं, तो वो क्या होगा, वो इक्वल इसके भी हो सकता है हमारा एक्स एन के इक्वल और लेस देन भी हो सकता है। इसके इससे रिलेटेड जो हमारी फंक्शन की वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, एफ एक्स नॉट, ठीक है, एफ एक्स आई और एफ एक्स एन। अब अगर आपसे कहा जाए कि जो वैल्यूज़ आपके सामने लिखी जा रही हैं, एक्स एन की वैल्यू कहा जाए तो इसको कैसे लिख सकते हैं, एक्स एन को ही आप ए प्लस एन एच, वो जो एच लिखा था ना स्टेप साइज है ना, इस तरीके से लिखा जा सकता है। ऐसे पहले वाला तो आप देख रहे हो इसको, तो भाई पहले वाले को तो ए ही लिखोगे, आई वाला है तो आई को लिखोगे ए प्लस आई एच, ठीक। तो इनकी वैल्यू भी कुछ इस तरीके से डिपेंड कर सकती है, ठीक। अब हमने क्या किया, अगर बाद वाले से पहले का डिफरेंस लिया, ऐसे करके हमने डिफरेंस लिया, तो इसे फॉरवर्ड डिफरेंस बोलते हैं, ठीक। लेफ्ट से राइट का लिया डिफरेंस, इसे बैकवर्ड लेंगे, बताते देखिए तीन तीन टाइप के हमें पढ़ने हैं, तो कौन कौन से टाइप देखिए, टाइप हमारा है तीन टाइप हैं भी, तीनों इस चैप्टर में पढ़ने हैं और उन उनके रिगार्डिंग जो भी कैलकुलेशन है वो भी करना है। जैसे कि सबसे पहले फॉरवर्ड जो डिफ्रेंशिएशन है, forward by difference, forward difference, ठीक है। सेकंड हमारा है बैकवर्ड डिफरेंस और तीसरा हमारा है सेंट्रल डिफरेंस। इसमें दो के बारे में भी मैं बताता हूँ। फॉरवर्ड में क्या होगा, बाद की वैल्यू से पहले की वैल्यू का डिफरेंस लिया जाएगा। जैसे मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए, अगर हमारे पास फंक्शन है एफ एक्स, फंक्शन मान लेते हैं हमारे पास एफ एक्स है, y is equal to f x, ठीक। आपसे कहा गया चलिए डिफरेंस निकालिए। अच्छा, यहाँ पे डिफरेंस को आप डेल से भी रिप्रेजेंट कर, कर सकते हैं, del y del f x भी लिख सकते हैं आप। डिफरेंस निकालना है आपको। अगर आपका डेल एफ एक्स जो है वो बाद की वैल्यू, मतलब एक्स में कुछ ऐड करके पीछे की वैल्यू से उसे सब्ट्रैक्ट किया जाए अगर, तो ये हमारा फॉरवर्ड हो गया। ये क्या हो गया, फॉरवर्ड हो गया, ठीक। बैकवर्ड का क्या सीन है, बैकवर्ड का सीन इसका जस्ट उल्टा है। बैकवर्ड का सीन छोटी वैल्यू में से बड़ी वैल्यू को डिफरेंस करता है, ठीक है। और तीसरा जो ऑपरे ये है हमारा सेंट्रल डिफरेंस, उसके लिए shift operator हमें यूज़ करना पड़ता है। वो ऐसे समझ में नहीं आएगा, जब हम लोग shift operator इसके कुछ ऑपरेटर्स पढ़ेंगे जो कि आपने थंबनेल में देखा होगा, उसके बाद उसे समझेंगे शिफ्ट सेंट्रल। ये तो दोनों सिंपल थे, दोनों समझ में आ गए, ठीक है। तो चलिए कुछ ऑपरेटर्स को भी हम लोग समझ लेते हैं, दो तीन जो इस वीडियो में कवर हो सकते हैं। चलिए देखते हैं shift operator क्या होता है। shift operator क्या है भाई, देखिए shift operator को डिनोट हम ई से करते हैं। ई एक ऐसा ऑपरेटर यहाँ पे दिया है जिसे shift operator कहते हैं, ठीक है। ये क्या करता है, बड़ी सिंपल सी बात है, ध्यान से सुनिए। अगर कोई फंक्शन है और उसमें हम ई अप्लाई कर रहे हैं, स्पेशली थोड़ा ई अच्छे से लिखेगा, ऐसे मान लेते हैं मैं ई दूसरे कलर से लिख दे रहा हूँ, आप भी ऐसा कुछ करिएगा कि इसको ब्लू से लिख दीजिएगा, इसको ब्लैक से लिख दीजिएगा, थोड़ा सा देखने में अलग लगना चाहिए। shift operator क्या करता है, बस फंक्शन में फंक्शन में हमारे स्टेप साइज़ को ऐड कर देता है। याद रखिएगा shift operator, वैसे शिफ्ट का मतलब ही होता है उसकी प्लेस को बदल देना, ठीक है। तो प्लेस किसकी बदली जाती है, प्लेस हमारे इंडिपेंडेंट वेरिएबल यानी एक्स की बदली जाती है, उसमें कुछ ऐड कर दिया जाता है और उसके बाद वापस से फंक्शन अप्लाई कर दिया जाता है। तो एक्स की वैल्यू के साथ साथ उसकी इमेज यानी फंक्शन अप्लाई करने के बाद उसकी मैप मैपिंग भी बदल जाती है, तो इसे ही shift operator कहते हैं।
इसका फॉर्मूला तो ये है। इसके साथ साथ इसकी क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो क्या याद रखनी है, देखिए बताते हैं। shift operator के कुछ छोटे छोटे फॉर्मूले हैं, वो आपको दिमाग में रखने चाहिए। जैसे देखिए कि जैसे अगर मान लेते हैं, देखिए एक बार shift operator आपने जैसे अप्लाई अप्लाई किया तो एक एच ऐड हो गया। अब अगर हम दो बार ही अप्लाई कर दें तो दो बार ही अप्लाई कर देंगे तो क्या फ़र्क पड़ेगा, दो बार ऐड हो जाएगा। सिंपल सिंपल चीज़ें हैं छोटी छोटी। अभी आप एक तरीके से ए बी सी डी पढ़ रहे हैं numerical analysis का, आगे थोड़ा सा मज़ा आएगी। फिर अगर थ्री कर दें, अगर तो थ्री कर दीजिए, तीन बार एच ऐड हो जाएगा, मतलब कुल मिला करके ई की पावर में जो लिखा जाएगा वही यहाँ पे ऐड हो जाएगा। तो इसे आप डॉट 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 करके and so on, if you are applying the shift operator for the n times you will get a function will which is followed by x plus n h, है ना। एच स्टेप साइज है, आप एच इज इक्वल टू जानते हैं इंटरवल के एंड पॉइंट का डिफरेंस अपॉन एन, जितने पार्ट में आपने इसे तोड़ा हो। आ रही बात समझ में। इसका एक और बड़ा ही महत्वपूर्ण पहलू लिखने का अंदाज़ और एक देख लीजिए, थोड़ा सा दिखाते हैं। देखिए अगर मान लेते हैं वाई के वाई के रूप में ये लिखा हुआ है इस तरीके से, जैसे लिखा है मान लीजिए, हाँ जैसे आप लिखते हो ना y naught, let let say y naught लिखा है और उस पर आप ई अप्लाई कर रहे हो, एक ठो ई अप्लाई कर रहे हो, तो ये किसे बदल जाएगा, आपको पता है इसी के हिसाब से एक ऐड हो जाता है, है ना। तो यहाँ पे वाई वन हो जाएगा। और अगर आप ई अप्लाई कर रहे हो मान लेते हैं वाई वन में, वाई वन में ई अप्लाई कर रहे हो तो क्या हो जाएगा, हो जाएगा वाई टू, एक ऐड हो जाएगा। अब ऐसे अगर हम देख लें ई ई अप्लाई करना है लेट से वाई एन माइनस वन में, तो वही बात है, वाई एन में अप्लाई कर रहे हो तो क्या भाई बस एक ऐड हो जाएगा कुल मिला करके। तो ये थोड़ा सा लिखने का अंदाज़ आप समझ सकते हो। ये बात समझ में आई। अब ये जो shift operator है उसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं। एक चीज़ और देख लीजिए, अगर मैं ऐसे लिखता ई पावर ज़ीरो या ई नॉट बोल दो इसे, और ये किसी फंक्शन में या वाई में किसी में अप्लाई होता है, लेट से फंक्शन में ही अप्लाई हो रहा है तो ई नॉट है, मतलब ई नॉट का मतलब कुछ भी नहीं होता है। अब इस इसको एक तरीके से नंबर की तरह समझ लो, किसी नंबर की पावर जीरो होता है तो वन होता है, तो ई ई नॉट का कोई मतलब ही नहीं निकला, वापस से एफ एक्स आ जाएगा। चलिए इसकी प्रॉपर्टी देख लेते हैं। तो क्या है प्रॉपर्टी? सबसे पहले इसकी प्रॉपर्टी, उसका बहुत ही फेमस लीनियरिटी प्रॉपर्टी, बहुत जगह हम लोगों ने इसका नाम सुना है लीनियरिटी। लीनियरिटी क्या करता है? लीनियरिटी में अगर कोई चीज़ ऐड हुई है, सब्ट्रैक्ट हुई है, कोई कांस्टेंट मल्टीप्लाई हुआ है तो सब बाहर आ जाते हैं, ये लीनियरिटी प्रॉपर्टी है। तो लीनियरिटी क्या है, देखिए यहाँ पे जैसे हमने लिखा बाई चांस अगर ई अप्लाई कर रहा हूँ, ई अप्लाई किया लेट से ऐसे, और दो फंक्शंस हैं, ए ए एफ एक्स और बी जी एक्स, ठीक, उसमें ई अप्लाई करना है। तो क्या होगा भाई, ए बाहर, ई लग गया एफ एक्स में, फिर बी बाहर और ई लग गया जी ऑफ एक्स में। ये अपनी क्या है, लीनियरिटी प्रॉपर्टी, लीनियरिटी शो करता है। दूसरा क्या है, दूसरी प्रॉपर्टी क्या है, <clears throat> इंडाइसिस का, लॉ ऑफ इंडाइसिस को भी फॉलो करता है। क्या है ये देख लीजिए, एक एक चीज़ बिल्कुल इजी में ज़ीरो से अंत तक बताई जाएगी। ध्यान से पढ़िए, बने रहना पड़ेगा वीडियो में और लाइक करना पड़ेगा। अगली वीडियो तभी जब इस वीडियो में जितने व्यूज़ हैं उसके आधे लाइक हों, है कि नहीं? मेहनत कर रहे हैं तो लाइक तो बनता है ना कम से कम। इस बारी वीडियोज़ आपको सारी फ्री मिलेंगी, ठीक है, वीडियो सारी फ्री हैं, एकदम मस्त एंजॉय करिए, पूरा देखिए ए टू जेड। मैथ्स में तो गारंटी ही है कि जैसा बेकार केमिस्ट्री का आपका पेपर हुआ होगा उसे टेन टाइम्स बहुत अच्छा पेपर ही होने वाला है, ठीक है। लॉ ऑफ इंडाइसिस क्या है, देखिए कुछ नहीं करना है। अगर ई में अगर पावर्स ऐड होती हैं, लेट से दो बारी ई, लेट से एक बारी ई आपने अप्लाई किया और जैसे लेट से पहले आप एन बार ई अप्लाई किया, फिर उसके बाद एम बार, क्योंकि राइट से ऐसे अप्लाई होगा, पहले ई अप्लाई होगा फिर ई अप्लाई होगा, तो पहले एन अप्लाई हुआ एन बारी और फिर एम बारी। तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हो कि भाई सिंपली दोनों को एक बारी में ऐड कर दो। जैसे मान लेते हैं अगर ये वाई, वाई में अप्लाई होता है, लेट से वाई में अप्लाई होता तो आप क्या करते हैं, पहले इसको लिखते हैं वाई, जैसे वाई वन है यहाँ पे मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए वाई वन है, ठीक है, तो एन प्लस वन पहले हो जाता, फिर ई पावर एम अप्लाई होता तो क्या हो जाता, ई पर Y M plus N plus one. तो वही चीज़ यहाँ भी बनता, अगर वाई वन में अप्लाई करते हैं तो एम प्लस एन प्लस, तो बात वही है कि जैसे भी अप्लाई करते हैं आप, ये वैसे ही अप्लाई इंडाइसेस के रूल को फॉलो करता है। तीसरा देखिए, देखिए इसी का जो थर्ड पॉइंट अगर मैं बोलूँ, हालांकि वो अलग नाम रखता है लेकिन मैं इसको प्रॉपर्टी में लिखना ज़्यादा पसंद करता हूँ, जिसको बोलते हैं इन्वर्स शिफ्ट, है ना, inverse shift operator एक बोलते हैं। हालांकि होता है ऐसा ही है, inverse shift operator. अगर inverse shift operator इनवर्स आ गया तो इनवर्स को आप ऐसे कह सकते हो ई पावर माइनस वन, जैसे ई इनवर्स बोल सकते हो। ये कैसे ऑपरेट होता है, बिल्कुल वैसा ही जैसा आप सोच पा रहे होंगे, क्योंकि भाई ई पावर है तो वो ऐड होता है, ई पावर माइनस है तो that will definitely be subtracted from the function. Functions independent variable, not function. Function के इंडिपेंडेंट वेरिएबल से उतना ही वो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा स्टेप साइज के साथ, ठीक है। अच्छा, ऐसे ही अगर और भी बातें की जाएं इसके बारे में तो दो बारी ले लीजिए, तीन बारी ले लीजिए, ई पावर माइनस टू अगर ले लिया आपने, फंक्शन में अप्लाई कर दिया, so you will get what, function of x minus two h. If you want to subtract या if you want to apply this for the n times, you will definitely get function of x minus n h, है ना, where h is the difference of interval divided by n, है ना, वो सब तो पता ही है। ये बात क्लियर है। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ और ईजिली हम कह सकते हैं कि अगर दो बार इन्वर्स ले रहे हैं सो, जैसे ऐसा बोलूँ कि ई ई इनवर्स और का इनवर्स, तो क्या होगा, दो बार इनवर्स लगाते हो तो वो एडिशन में कन्वर्ट हो जाता है, मतलब ई दो बार shift inverse shift operator will give you the inverse shift operator simply, ठीक है। तो ये तो बात क्लियर हो गई। अब इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन देख लेते हैं shift operator पे बेस्ड। देखिए क्या है, ई पावर एन और ई पावर एक्स अपने को फाइंड आउट करना है, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन लिया समझाने के लिए कि कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। देखिए क्या करना है भाई, इसमें कुछ नहीं करना है। वी नो दैट लेट कर लेते हैं थोड़ी देर के लिए, थोड़ा लिख रहे हैं तो अच्छे से लिखिए। F x is equal to e power x, और हमने क्या किया, दोनों तरफ शिफ्ट shift operator अप्लाई कर रहे हैं, E N F of x left में भी और E N E power E x. जितने भी लोग दूसरी यूनिवर्सिटीज़ के लाइक लखनऊ, ठीक है, और सिद्धार्थनगर, वहाँ पे लॉन्ग आंसर्स भी आते हैं। So they can easily see how I am solving, they will definitely use that और those processes in their respective examination so that they can get full exam full marks out of full. तो ये सारे तरीके हैं, हम लोगों ने भी फुल तरीके से ही पढ़ा है, तो we know very well how to write in the examination and how to get the whole answer with whole marks, ठीक है। वो सारी चीज़ें ध्यान दीजिए, बताई जा रही हैं। देखिए तो कुछ नहीं करना है, हम लोगों ने क्या सीखा है, हमने सीखा है कि अगर जहाँ भी हमारा फंक्शन में x होता है उसके साथ ही एन एच एन ऐड हो जाता है, और भैया x लिखा है तो उसके साथ क्या ऐड हो जाना चाहिए, सिंपल सा एन एच। यहाँ पे लिख के भी दिखाना पड़ेगा, where h is equal to b minus a upon n, ठीक है। N be the be the number of number of partitions, ये सब लिखना पड़ेगा। अगर आप लॉन्ग आंसर टाइप लिख रहे हो तो ये सारी चीज़ें लिखनी पड़ेगी। मैं सबको इंटीग्रेट करके पढ़ा रहा हूँ। अभी तक ddu तक था, ddu तक सीमित था, हालांकि कॉन्सेप्ट तो कहीं बदलते नहीं है, सबके लिए ही था, लेकिन अब बाहर की यूनिवर्सिटीज़ भी इसे देख सकती हैं, मैं इंटीग्रेट करके पढ़ा रहा हूँ। तो आप लोगों के जो भी दोस्त बहन भाई जो भी हैं, जो अदर यूनिवर्सिटीज़ या अदर सिटीज़ में रहते हैं, you can simply send them that each and everything is going to be clear in these lectures in this semester. और जो पुराने सेमेस्टर्स हमारे हो गए हैं उनमें अगर कुछ चीज़ें रह गई हैं वो मैं ऐड करूँगा। फोर्थ सेमेस्टर और जो सेकंड सेमेस्टर वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी कुछ चीज़ें अभी ऐड की जाएंगी, बहुत ही अच्छी mcqs उनके लिए और भी डाले जाएंगे, जिससे कि वो और प्रैक्टिस कर पाएँ। बाकी वो पढ़ते रहें और उन्हें लगे अगर कोई चीज़ उसमें अपलोडेड नहीं है, जो कि ज़ाहिर सी बात है कुछ चीज़ें रह गई होंगी, तो वो चीज़ें ऐड कर दी जाएंगी, कोई भी बात नहीं है, इसमें कोई भी टेंशन लेने की बिल्कुल कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए एक क्वेश्चन और देख लीजिए, देखिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं इस वीडियो का, फिर नेक्स्ट वीडियो आपको कल मिलेगी, ठीक है।
क्या देखिए कह रहा है कि find e to the power two x power two where x vary by the by a constant increment two. ठीक है, इसमें इंक्रीमेंट जो हो रहा है वो टू का है, तो यानी क्या हुआ है, एच जो हमारा है इंक्रीमेंट जो दे रहा है वो स्टेप साइज दे रहा है एक तरीके से टू। क्या हो गया पेन को, एक सेकेंड, हाँ देखिए सही चल रहा है, h is equal to two. ठीक है, आपने दो बार ही लगाना है, तो दो बार ही लगाना है तो आपको पता है सिंपल सा फॉर्मूला कि भाई जो भी है x में ऐड होना है, और कितना ऐड होना है, x में h ऐड होगा ना, h और दो बार है, पावर टू है, तो यहाँ पे टू कर दीजिए, है कि नहीं। और हमारा x प्लस टू एच कितना है, टू है, होल स्क्वायर, तो कितना हो गया x plus four whole square, क्या हो जाएगा answer, x square plus two a b यानी एट एक्स और प्लस सिक्सटीन। ये h की वैल्यू दी हुई थी। आ रही बात समझ में? तो ये shift operator और inverse shift operator यहाँ तक ख़त्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फाइनाइट डिफरेंसेस का जो एग्जाम्पल है और उसको कैसे अप्लाई करते हैं, थोड़ा सा प्रोसेस है, प्रोसेसिंग है, थोड़े बड़े क्वेश्चन है, तो उनको अच्छे से देखेंगे, एक क्वेश्चन लगाएंगे और एक एक्सरसाइज निपट जाएगी, कुछ ऐसा। और शिफ्टिंग ऑपरेटर के क्वेश्चन mcq आपको पहले से बता दे रहा हूँ, एग्जाम में बनेंगे, ज़रूर बनेंगे। ठीक है, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट करते नहीं है, है ना। कॉन्सेप्ट पे बात करेंगे, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पे बात करेंगे। बाकी कल तो आपको पता ही है राम जन्मभूमि वाला सीन चल रहा है, तो उसके लिए आप लोग भी घर में खुशियाँ मनाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपके अपने प्यारे से चैनल पर। जय श्री राम।